एक बहुत ही शानदार jio apn रोल आउट हुआ है, जिसे आपको डेफिनेटली ट्राई आउट करना चाहिए अगर आपके पास एक jio SIM है तो। इस वाले apn को आप किसी भी jio SIM के अंदर डालते ही उस वाले jio SIM के इंटरनेट स्पीड को 80-90% आप इंक्रीज कर सकते हो। 100% वर्किंग apn है, किसी भी फ़ोन पर काम करता है, चाहे आपके पास 4G फ़ोन हो या फिर 5G। एंड मैं आपको रिकमेंड करूंगा इस वाले apn को डेफिनेटली अपने फ़ोन पर इम्प्लीमेंट करो, जिससे आप हमेशा दिन भर एक अच्छा खासा इंटरनेट स्पीड पा सको। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते। न्यू apn को ना सबसे पहले क्रिएट करना होता है। इसके लिए आप फ़ोन के सेटिंग ऑप्शन पर जाइए, देन आपको SIM card and mobile network करके एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर टैप करो। देन आपके पास जो भी jio SIM है उसे आप ओपन कर लो। ओपन करते ही आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स करके एक ऑप्शन मिलता है, उस पर टैप करना। देन अपने फ़ोन की स्क्रीन को अब अच्छे से चेकआउट करना, ऐड apn, new apn करके या फिर कोई प्लस आइकॉन आपको देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। देन ये फॉर्म खुलकर आ जाएगा और इसी के अंदर सब कुछ स्टेप बाय स्टेप आपको डालना होगा, जो जो मैं आपको दिखाऊंगा, तभी आपके फ़ोन पर ये वाला apn सही से क्रिएट हो पाएगा। सबसे फास्ट में आपको नेम मिलता है, आप नेम पर क्लिक करो और इसमें आपको jio space ninja V one space five G same to same add करना है और इसमें जे एन वी और जी जो है कैपिटल लेटर में रखना। उसके बाद आता है apn। apn पर आपको jio 5G नेट सब कुछ एक साथ और स्मॉल लेटर में ऐड करना है। उसके बाद आता है प्रॉक्सी नॉट सेट, उसके बाद पोर्ट नॉट सेट, देन आ जाता है यूज़र नेम। यूज़र नेम पर आपको jio at the rate ninja net सब कुछ एक साथ और स्मॉल लेटर में ऐड करना होगा। उसके बाद पासवर्ड आता है, इसे भी आप नॉट सेट रखो। देन आता है सर्वर। सर्वर पर आपको W W W dot jio dot com fill कर देना है। देन आ जाता है एम एम एस सी, इसे भी नॉट सेट रखना। उसके बाद M M S proxy not set, M M S port not set. Then आता है M C C and M N C. आप जिस भी वाले जगह पर रहते हो ना, ये बेसिकली उसका एरिया कोड है, तो इसमें आपको कोई सा भी चेंजेस नहीं करना है। इसके बाद ऑथेंटिकेशन टाइप आपको मिलता है, इस पर जाके सिंपली लास्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर देना, जो कि है पी ए पी और C H A P. Then आपको मिलता है apn टाइप, इस पर भी कोई सा भी चेंजेस मत करना। देन आ जाता है apn प्रोटोकॉल। ये बाय डिफ़ॉल्ट किसी किसी फ़ोन पर आई पी वी फोर या फिर सिक्स हो सकता है, इसे आपको चेंज करके I P V four slash six पे डाल देना है। उसके बाद apn रोमिंग प्रोटोकॉल, ये वाला भी आई पी वी फोर या फिर सिक्स हो सकता है किसी किसी फ़ोन पर। किस फ़ोन पर I really don't know, but कुछ ऐसे फ़ोन रहता है ना जिसमें ये चीज़ आई पी वी फोर या फिर सिक्स सिलेक्टेड रहता है, उसे आपको चेंज करके I P V four slash six पे इस वाले को भी सेट कर देना है। इसके बाद मिलता है one of the most important setting B R R. B R R देखो सबसे पहले ना अनस्पेसिफाइड पे सिलेक्टेड रहता है, इस वाले चीज़ को आप अनटिक करो पहले। देन इस वाले apn के साथ आपको L T E, H S P A and उसके बाद नीचे में H S D P A and U M T S, इन चार बी आर आर पे टिक करके आपको ओके करना होगा। बट कुछ ऐसे डिवाइसेस रहता है जिसमें आप एक से ज़्यादा बी आर आर सिलेक्ट नहीं कर सकते हो, उस केस में आप सिर्फ एल टी वाला बी आर आर पे टिक करके आप ओके कर देना। देन फ़ोन अपने आप ही बी आर आर को सेट कर देगा फ़ोन के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसके बाद आता है एन वी एन ओ टाइप, इसे भी आप नन पर सेट रखो। देन आप मोड ऑप्शन पे जाकर इस वाले apn को सेव कर दो और सेव करने के बाद आपको इसमें दो दो apn देखने को मिलेगा। एक तो jio में जो डिफ़ॉल्ट apn रहता है वो वाला, एंड सेकंड नंबर पर रहेगा jio Ninja V one five G. आपको बस jio निंजा वाले apn पर एक बार टैप कर देना है। देन अपने फ़ोन को ना डेफिनेटली एक बार रिबूट कर लेना, इससे apn आपके फ़ोन के साथ अच्छे से कनेक्ट हो पाएगा। एंड उसके बाद भी थोड़ा सा टाइम आप apn को दे देना, जिससे बहुत अच्छे से ये वाला apn किसी भी jio SIM के साथ, किसी भी 4G कर लो या फिर 5G कर लो, उस वाले फ़ोन के साथ ऑप्टिमाइज़ कर लेगा खुद को एंड आपको एक स्टेबल अच्छा खासा इंटरनेट स्पीड प्रोवाइड कराएगा। और मेरे भाई यहाँ पर यह वीडियो ख़त्म नहीं होता है। अगर आप किसी 4G फ़ोन पर 5G को अनलॉक करना चाहते हो, वो भी एक्चुअली में जो कि काम भी करता होगा 100%, इसके लिए आप ये तीन में से कोई सा भी वीडियो जाकर वॉच कर लो। आपके सिम के अकॉर्डिंग jio, एयरटेल, वी आई पर ये चीज़ बहुत आसानी से किया जा सकता है। 4G फ़ोन पर ही 5G को इससे अनलॉक किया जा सकता है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे इन सभी वीडियोस पर।